बच्चों की पहली पसंद आज के टाइम पर pizza है और वही हाल हमारे शुभम के साथ भी है। तो आज है घर में pizza party.
Good morning. आज breakfast स्वीट corn से बनेगा। बारिश का सीज़न है और कॉर्न से बहुत सारी रेसिपीज़ बनती हैं और आज हम इसका ही नाश्ता बनाएँगे लेस ऑयल में। शुरू करते हैं।
स्वीट corn तो जैसे आलू, टमाटर, प्याज वाली चीज़ है ना, वो ऐसे वाले हाल हैं, यहाँ बहुत आता है और ख़ासकर बारिश के सीज़न में। और जब भी ये आता है तो मतलब <laughs> मैं ज़्यादातर स्वीट corn की कॉर्न चाट बनाती हूँ या फिर आपने देखा होगा कॉर्न पकौड़े, एकदम लोना वाला स्टाइल। लेकिन आज हम बनाएँगे आप पे, जिसके लिए मैंने एक लिया है कॉर्न पूरा, स्वीट corn, और इसको हाफ दो टुकड़े कर लिए हैं। तो जितना भी है इसके दाने निकाल लेंगे तो नाइफ़ से बहुत ही आसानी से पूरे निकल जाते हैं। वैसे तो हाथों से जो मैं निकाल के रखती हूँ दाने जिनको हम फ्रोज़न करते हैं, वो भी आप ले सकते हो। तो जितना भी दाने निकला, हाफ़ हमने एक बोल में लिया और हाफ़ को हम पेस्ट बना लेंगे। तो ये पेस्ट और दाने दोनों ही मिक्स कर लेंगे। इसके साथ ही ढेर सारा ताज़ा हरा धनिया और आप चाहें तो इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं बारीक काट करके, या फिर उसका पेस्ट डाल सकते हैं लहसुन अदरक वाला। मैंने नहीं यूज़ किया है। और बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल ज़रूर डालेंगे, इसी के साथ प्याज डालेंगे तो एकदम बारीक कर लेंगे। और इसके बनेंगे आप पे। तो ये जो हमने दाने और पेस्ट रखा है, इसमें डाली है बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, नमक स्वाद के अनुसार एक चम्मच जीरा डाले हैं और हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर डाला है, एक चम्मच लेमन जूस डाला है, एक चम्मच हमने ऑयल डाला है। लेमन जूस डालने से जो खट्टा वाला टेस्ट आता है बहुत अच्छा लगता है। इसकी बाइंडिंग के लिए हम डालेंगे दो से तीन चम्मच जितना बेसन और एक बड़ा चम्मच डालेंगे चावल का आटा। मतलब मैंने तीन चम्मच के करीब बेसन डाला है तो एक चम्मच चावल का आटा। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। राइस फ्लोर या बेसन से बाइंडिंग अच्छी हो जाएगी। आप पे पैन में एक एक बूंद ऑयल डालो या घी डालो या बटर डालो, आपकी इच्छा है। और ये जो भी बैटर है इसके पकोड़े जैसे मैंने ड्रॉप कर दिए हैं, हालाँकि वो फ्राई नहीं होंगे। <laughs> आज ये लेस ऑयली बनेगा। और ये इतना टेस्टी नाश्ता है ना कि इसके बाद आपको लगेगा बस अब हम यही बनाएँगे। पकौड़े में तो फिर भी ऑयल का मसला है, इसमें ये वो भी नहीं है और फुल जायका है, मतलब स्वाद वही, सच में स्वाद वही। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो फ्राई की तो बात ही अलग होती है और non fried की बात अलग होती है, बट इसमें तो आप सच में खाओगे तो मज़ा ही आ जाने वाला है। क्योंकि कॉर्न, कॉर्न बॉयल corn भी जैसे कॉर्न चाट है वो भी कितना टेस्टी लगता है। जिनको कॉर्न पसंद है उनको हर तरीके से पसंद आएगा। और इसको खूब अच्छे से पलट कर अलट पलट करते हुए अच्छा सा क्रिस्पी सा फ्राई कर लेना है और एक ही बार जो ऑयल डाला है, दोबारा डाला भी नहीं है, उतने ही बन गया। लेकिन मैंने एक चम्मच तेल बैटर में डाला था, जिससे क्या होगा ना, जो अपने बेसन या चावल का आटा बाइंडिंग के लिए यूज़ किया है, वो भी जब सिकता है तो अंदर तक अच्छा पकता है। मतलब रूखा रूखा सा नहीं लगेगा, ड्राई सा नहीं लगेगा अंदर से खाने में। तो एक चम्मच तेल डाला है मैंने और जो मैंने लेमन जूस डाला है, एक नींबू का पूरा रस, उससे जो कॉर्न में खट्टा वाला टेस्ट आता है ना तो आपको किसी चटनी की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप चाय के साथ यूँ ही खा जाएँगे, लेकिन फिर भी पकौड़े हों या आपे हों, चटनी सर्व करना तो बनता है। तो बस हरी चटनी, टोमेटो केचप के साथ खाओ मज़े से और साथ में चाय मिल जाए तो आहा, क्या बात है। सच में बहुत टेस्टी है। अंदर वो जो स्टीम में पकते हैं ना, ढक करके भाप में, वो पूरा अंदर तक देखो कितना अच्छा कॉर्न पका है। और बेसन भी है तो वो भी पूरा अच्छे से पक जाता है, आपे में तो होता ही है ना।
आज शुभम का फ्रेंड आ रहा है और पता ही है बच्चों को क्या पसंद होता है। मैंने उससे पूछा कि तुम्हारे दोस्त को क्या पसंद आएगा, क्या बनाऊँ, तो बोला pizza बनाइए। तो मैंने कहा ठीक है। और pizza के लिए चूँकि pizza बनना है, अब दोस्त आ रहा है तो शुभम खुद से जाके लेके आए हैं सामान। तो ये डाइस चीज़ आई है और ये बेस आए हैं। चलो तैयारी करके रखती हूँ मैं, जब तक वो आएगा तब तक गरम गरम रेडी हो जाए।
एक पैकेट में दो बेस हैं और दो पैकेट हैं, यानी टोटल चार बनाएँगे हम। एक पैकेट अमूल का ये डाइस्ड चीज़ का पूरे चार pizza मस्त बन जाते हैं बहुत अच्छे से। पहले भी हम बना चुके हैं तो ये हमारा इतना फिक्स रहता है कि इतना एक पैकेट लग जाता है, मुझे पूरा आइडिया हो गया बनाते हैं से। और इसके लिए मैंने ली है शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर और स्वीट corn. स्वीट corn तो मतलब डालना ही डालना है नहीं, <laughs> उससे कलरफुल भी लगेगा, रेड ग्रीन येलो करके वाइट ऐसे कलरफुल देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी अच्छा लगता है। तो सारी मैंने तैयारी कर ली है, चलो पैकेट से निकालते हैं। बहुत ही फ्रेश है बेस, बहुत ही बढ़िया। यहाँ पर बेकरी है एक दत्त बेकरी, वहीं से मंगाती हूँ मैं जब भी पाव, और ये बहुत फ्रेश रहता है। इतना सॉफ्ट था ना कि मतलब पैकेट से बाहर आने को तैयार नहीं था, वो उसमें ही अंदर था। फिर पैकेट को दूसरी साइड से भी कट करना पड़ा, तब आसानी से निकला। पकड़ने से लग रहा जैसे मेरी उंगलियों की निशानी बन जाए उसमें। और इसको भी जो डाइस्ड चीज़ें से निकाल लेंगे ताकि डालने में फिर मुझे ईजी हो जाएगा। पैकेट से निकालने में क्या, पूरा तो यूज़ होना ही है। आप इसकी जगह मोज़रेला चीज़ भी ले सकते हैं, पर पता नहीं क्यों मुझे कोई यही अच्छी लगने लगी। अब मैं डाइस चीज़ ही ज़्यादातर यूज़ करती हूँ। बेस में सबसे पहले लगाएँगे pizza पास्ता सॉस, तो इसको अच्छे से पूरे बेस में अप्लाई कर देंगे प्रॉपर।
शुभी आई थी जब मैंने उसे खिलाया था, बहुत खुश हो गई थी। मम्मा बहुत अच्छा बना है। <laughs> इस बार जब वो आई गर्मियों में तब नहीं बना, इसके पहले बना था। अब आएगी राखी पे तो मैं ज़रूर बना के खिलाऊँगी उसको। और ये सारे सारे बेस में फिर लगा दिया। मैं एक एक में ऐसे लग, करती जा रही हूँ शूट, फिर बाकी सब में लगा दे रही हूँ। और बेस में जैसे ही वो pizza पास्ता सॉस लग गया, फिर डाइस चीज़ पूरी अच्छे से प्रॉपर स्प्रेड कर देंगे पूरा फिल। और सेकंड बैच में भी मतलब सेकंड टाइम भी लगाऊँगी लास्ट में, बस उतना ही मैंने बचाया है। तो पहले पूरा अच्छे से कवर कर दिया चीज़ से। फिर इसमें डाला है शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च को आप जैसे लंबा लंबा काटना चाहो या ऐसे डाइस्ड शेप में कट करो तो ये सब आपकी चॉइस होगी। तो मैंने तो ऐसे डाइस्ड शेप के ही कट करी है, प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर, तो वैसे ही पूरा इसमें एक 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 दूर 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 डालते जाएँगे। जैसे शुभम आया, मम्मा सब्ज़ियाँ थोड़ा कम डालना। मैंने कहा हाँ हाँ तुम चिंता मत करो। <laughs> एक बार बोल के गया, सब्ज़ी कहीं मम्मी भर ना दे पूरा। मैंने कहा नहीं, ज़्यादा नहीं डालूँगी, थोड़ा तो डालना ही है ना। और फिर लास्ट में है ये स्वीट corn प्याज टमाटर के बाद। आप इसमें कलरफुल पेपर भी डाल सकते हैं, ब्लैक, ये जो शिमला मिर्च वगैरह। मैंने हल्का सा नमक डाला है क्योंकि जब सब्जियाँ रहती हैं ना तो मुझे अच्छा लगता है, वरना वो फीका सा महसूस होता है। और इटालियन सीजनिंग एक एक चम्मच अच्छे से पूरा स्प्रेड कर लेंगे। चिली फ्लेक्स डालेंगे और ऊपर से भी डाल के खा सकते हैं टेस्ट के लिए, जिसको जैसे कम लगे तो। तो एक बार पूरा लगा के दो ना सेट करके, फिर कई बार नहीं भी ज़रूरत पड़े या फिर लगे तो डाल सकते हैं। अब जब सारे मसाले डल गए ना, उसके बाद ऊपर से फिर से एक बार चीज़ की लेयर लग जाएगी, क्योंकि ये ऊपर वाली चीज़ तो मेल्ट हो जानी है, सब्जियाँ नज़र आनी है <laughs> और सब पूरी तैयारी हो चुकी है। अब मैंने रखे मसाले साइड में और ये काउंटर टॉप से जगह खाली कर ली जाए। तो सारे के सारे जो चार बेस तैयार हो गए हैं रेडी। ऐसे ही ना आप बच्चों की बर्थडे पार्टी में भी कर सकते हो। ये प्रिपरेशन करके रख दो, कभी कोई गेस्ट आ रहे हैं या घर में कोई पार्टी है, फिर बस आपको सिर्फ Bake करना है और देते जाना है। टाइम पर वो पूरा फैलता भी नहीं है और ये इतना आप रख के आराम से रख सकते हो एक घंटे के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। उससे कुछ बेस भी नहीं ख़राब होता ना, इसलिए कुछ भी गीला आइटम रहता नहीं है। तो बस अब ये सब मैंने साइड में रखा, काउंटर टॉप किया क्लीन और चलो Bake करते हैं, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एयर फ्रायर में बनाना है इसको, तो इसकी बास्केट निकाली है और इसमें बास्केट में रखा हुआ है इको Bake शीट, ताकि जो बास्केट है वो गंदी ना हो, क्योंकि थोड़ी बहुत चीज़ कई बार मेल्ट होके बाहर आती है तो वो बास्केट ख़राब नहीं होगी। और अब बेस पूरा रेडी है और इसे हम इसमें शीट में रख देंगे।
ये करते हुए मुझे शुभी की याद आ ही रही थी कि शुभी का phone आ ही गया। पूछ रही थी, क्या कर रही हैं? तो मैंने कहा, क्या बताऊँ, क्या कर रही हूँ? <laughs> यही कर रही हूँ, pizza बना रही हूँ और तुम आओगी तो तुम्हें ज़रूर खिलाऊँगी राखी पे। और जैसे मैंने बास्केट लगाई और अब हम इसे स्टार्ट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर pizza ऑप्शन सेलेक्ट किया और ऑटोमेटिक इसमें 15 मिनट आएगा। तो मैंने इसको लेस किया है, 10 मिनट में हम इसे बनाएंगे। अगर लगेगा तो हम दो मिनट और बाद में कर सकते हैं, लेकिन मैंने जब भी बनाया दस मिनट में pizza परफेक्ट रेडी हो जाता है, इसलिए मैंने टाइम टेन मिनट रखा और वन एटी डिग्री पर टेन मिनट के लिए pizza Bake करने रखा। ये है अगारो का एयर फ्रायर और बस जैसे ही एक Bake हो जाएगा हम बाहर निकालेंगे, फिर हम दूसरा डालेंगे। तो वही मैं शुभी को बोल रही थी, शुभी तुम आओगी ना तो इस बार तुम्हें ज़रूर खिलाएंगे राखी पे, जब तुम आओगी याद रखना, मतलब बोलना तो मुझे याद आ जाएगा। कई बार ही मैं भूल जाती हूँ। हालांकि अभी जब आई थी गर्मियों में तो गर्मी इतनी थी ना कि दिल ही नहीं करता था ऐसा कुछ अलग सा करने का, और बच्चों का भी नहीं दिल करता था। और ये देखो दस मिनट में हमारा pizza रेडी हो गया, बाहर आया, बहुत बढ़िया बना है, एकदम परफेक्ट। तो एक एक मैंने उन लोगों से बोला, आ गया उसका फ्रेंड, मैंने कहा बस अभी जैसे ही गर्मा गर्म निकाला है तुम लोग खाते जाओ, मैं सेकंड रखती जाऊंगी, क्योंकि एक साथ पूरे बना के क्या ही फ़ायदा, सब ठंडे हो जाने वाले हैं और बच्चे गरम गरम खाएंगे। एक के बाद एक रखना और जैसे ही दस मिनट, मुझे तो लग रहा है अगर कभी आप करो भी ना तो बारह मिनट मैक्सिमम, बारह से ज़्यादा नहीं करना। ऊपर से भी बढ़िया क्रस्ट आया है और नीचे से भी बढ़िया Bake हुआ है, बेस बहुत बढ़िया है, एकदम सॉफ्ट सा जैसा आया ना, फ्रेश वैसा ही देख रहे हो आप। चीज़ भी बढ़िया से मेल्ट होती है तो बच्चों को अच्छा लगता है ज़्यादा चीज़ वाला। कह रहा था शुभम मम्मा चीज़ बर्ड्स बनाओ कभी, आप बीच में से ऐसे कट करके बेस में फिर अंदर से चीज़ डालो। हमने कहा नहीं कुछ ज़्यादा ही चीज़ चीज़ हो जाएगा, इतनी भी चीज़ सफिशिएंट है। एक पैकेट चार pizza रेडी। और ये देखो मस्त एकदम है ना, बच्चे खुश हो गए खा के, और बच्चों को पसंद आया तो फिर मम्मियों को अच्छा लगता है, मतलब बनाना हमारा सही हो जाता है। तो मैंने कहा अलग अलग दोनों को एक प्लेट में दूँ, तो बोला नहीं एक साथ ही खाएंगे दोनों। तो हमने कहा ठीक है अच्छा है, हर pizza का टेस्ट मिलता <laughs> जाएगा, दोनों साथ में खाएंगे तो हर का टेस्ट मिलेगा, तो बढ़िया है। दोस्त उसका शर्मा रहा है इसलिए वो कैमरे में आया नहीं है, तो हमने कोई बात नहीं, कई बार होता ना नए बच्चे आते हैं थोड़ा शाई फील करते हैं, तो फिर उनको ज़बरदस्ती नहीं करना चाहिए। अपना दोनों सामने बैठ के खा रहे हो, मैं यहाँ से बना के देती जा रही हूँ, शुभी से बात करती जा रही हूँ। तो और बिल्कुल यही हुआ था, मैं शुभी को याद ही कर रही थी और उसका जब phone आया ना, और बच्चों को बोल दो कि हाँ हम pizza बना रहे, जो चीज़ उसको पसंद हो तो कैसा लगेगा, <laughs> इसलिए हम उसको बोल भी नहीं रहते कि हम क्या कर रहे हैं। वो कह रही क्या कर रही हैं, हमने कुछ तुम्हें याद कर रहे हैं। तो कह रही कॉफ़ी बनाया था कि आपने, उसको लगा हमने कॉफ़ी बनाई और उसको याद किया क्योंकि वो कॉफ़ी पीती थी। <laughs> हमने कहा नहीं, फिर बाद में बताया कि ऐसा ऐसा सीन है और तुम फील मत करना, <laughs> तुम आओगी तो तुम्हें खिलाएंगे।
कहने को तो कह भी दिया, लेकिन सच में ख़राब लगता है मुझे कभी कभी जब उसकी पसंद की कोई चीज़ बने और उससे फ़ोन बात हो और हम कैसे कहें कि हमने यही बनाया और अगर मैं ना भी बताऊँ तो भी नोटिफिकेशन उससे दिखेगा ही <laughs> कि मम्मी ने आज ये अपलोड किया है, व्लॉग सामने दिखेगा, तो इसलिए <laughs> ना बता के भी कोई मतलब नहीं होता। और आपने क्या बनाया? बच आपके बच्चों को सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? आज मुझे यही बताओ सब लोग कि आपके घर में आपके बच्चों की मोस्ट फेवरेट डिश क्या है, जानना है मुझे। देखूंगी मैं कि ज़्यादातर बच्चों की चॉइस में कौन सी ऐसी डिश है जो हर बच्चे को पसंद होती है। तो सब लोग बताना मुझे आज के व्लॉग में। और आज का व्लॉग कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा। आज आपने क्या बनाया ज़रूर बताना। Thanks for watching, bye bye, take care.